Hello my friends, welcome back to the channel Ashish sir. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MUMBAIUNIVERSITY के ऑनलाइन एग्जामिनेशन के बारे में। जैसे कि आप सभी को पता है, टेक्निकल इश्यूज के चलते ये एग्जामिनेशन को बार-बार रीशेड्यूल कर दिया जाता है और मॉक टेस्ट में भी बच्चों को पूरी तरीके से टेक्निकल सपोर्ट नहीं मिल रहा है। तो अब इसका एक इंपॉर्टेंट कारण देखने के लिए मिल रहा है। लोकमत की अगर न्यूज़ की बात माने तो उन्होंने अपने न्यूज़पेपर में एक रिपोर्ट पब्लिश की जिसमें लिखा गया है कि विद्यापीठातील आयडॉलच्या परीक्षांचे कंत्राट टेंडर विनाच, मतलब यहाँ पे आइडॉल एग्जामिनेशन की जो एमसीक्यू एग्जामिनेशन, अ, हैंडल करने वाली लिटिल फॉर इनोवेशन कंपनी है, उसके पास किसी भी तरीके का एक्सपीरियंस ना होने के बावजूद उन्हें बिना किसी टेंडर के, बिना किसी कॉन्ट-, अ, प्रोसीजर को फॉलो किए कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया। ऐसा आरोप महाराष्ट्र नवनिर्माण विद्यार्थी सेना लगा रही है। और कहीं ना कहीं इनका ये जो ला-, आरोप या प्रत्यारोप चल रहा है उसमें कहीं ना कहीं सही भी लग रहा है, क्योंकि अगर किसी कंपनी को इस तरीके का एक्सपीरियंस होता तो इतनी टेक्निकल ग्लिचेस देखने के लिए नहीं मिलती, इतना टेक्निकल सपोर्ट वो उनका स्ट्रांग होता था। जैसा कि आप सभी को पता है, स्टूडेंट्स बार-बार बार-बार टेक्निकल सपोर्ट की डिमांड कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर किसी भी तरीके का टेक्निकल सपोर्ट टेक्निकल टीम की तरफ से देखने के लिए नहीं मिल रहा है। उन्होंने इसकी जानकारी आगे देते हुए कहा है कि यहाँ पर जो टेक्निकल सपोर्ट था वो हिंदी, इंग्लिश और मराठी में देना था, ज-, जिसके लिए बच्चों को तकरीबन आधा एक घंटे का इंतज़ार करना पड़ता है। और साथ ही साथ यहाँ पर वो जो कंपनी है लिटिल फॉर इनोवेशन कंपनी है, उसके एक स्टूडेंट पर उन्नीस सौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है। बल्कि मुंबई में ऐसी बहुत सारी ते-, अस-, ए-, एक्सपीरियंस होल्डर्स कंपनियां हैं जो इससे आधे रेट पर एग्जामिनेशन कंडक्ट करती है और ब-, उनका जो काम करने का तरीका है little for, little for innovation company से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। उनका टेक्निकल टीम, उनका टेक्निकल सपोर्ट भी, अ, as compare to Bangalore associated company से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। तभी भी ये कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ और सिर्फ सिफारिश के बेसिस पर दे दिया गया, विदाउट किसी तरीके का प्रोसीजर को फॉलो किया, ऐसा आरोप महाराष्ट्र नवनिर्माण विद्यार्थी सेना लगा रही है। अ, उम्मीद करता हूँ कि इस तरीके की बात जो बाहर निकल कर आ रही है उसमें अगर सच्चाई है या नहीं, ये हायर ऑफिशियल्स के इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा। अगर यह बात सच है तो इसका खामियाजा किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी हायर ऑफिशियल्स को नहीं, इसका खामियाजा कहीं ना कहीं स्टूडेंट को भुगतना पड़ सकता है, पड़ रहा है। ऐसा दोनों प्रोबेबिलिटीज ले, क्योंकि एग्जामिनेशन आगे और भी प्री शेड्यूल होते गए तो ऐसे आइडॉल के स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा डिफि-, डिफिकल्टी का सामना करना पड़ रहा है। अब उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आएगी। अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो लाइक करो, दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरीके की एजुकेशन से रिलेटेड, एग्जामिनेशन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल पर ज़रूर बने रहिए। एफर्ट को अप्रिशिएट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और पहली बार आया हो तो बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर दीजिए, क्योंकि आपको हर अपडेट पहुंचाना मेरा परम सिद्ध अधिकार है। मिलता हूं मैं आपको अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।